आप सभी विद्यार्थियों का इस चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस टॉपिक में class-10th अंग्रेजी के poetry भाग में हमें क्या-क्या पढ़ना है और एग्जाम में कौन-कौन से प्रश्न आएंगे, केवल वही इस टॉपिक में बनाए गए हैं। तो आइए बिना रुके हम class-10th के अंग्रेजी के poetry के इम्पॉर्टेंट टॉपिकों को समझेंगे जो आप एग्जाम में 12 नंबर पाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। अब हम इस टॉपिक का पहला इंपॉर्टेंट पैसेज देखते हैं जो कि poetry का है। Has given my heart a change of mood and saved some part of a day I had ruined. इस पैसेज से कुल 4 प्रश्न पूछे जाएंगे। तो आइए हम उसे हिंदी और अंग्रेजी दोनों में बहुत ही आसान तरीके से समझते हैं। इस पैसेज का पहला प्रश्न है, did the poet remain happy during the rest of the day? क्या कवि बाकी के दिन में खुश रहा? तो इसका आंसर होगा यस, हाँ। The poet remained happy during the rest of day. हाँ, कवि बाकी के दिनों में खुश रहा। अब हम दूसरा प्रश्न देख, अगला प्रश्न है, which particles did the crow shake down? कौवा ने किसके कण नीचे गिराए? तो इसका उत्तर होगा the crow shook down the particles of snow. कौवा ने बर्फ के कण नीचे गिराए। अब हम अगला प्रश्न देखते हैं, by whom the poem dust of snow is composed by? कविता जो आपका डस्ट ऑफ स्नो है यह किसके द्वारा रचित है? तो उत्तर होगा the poem dust of snow is composed by Robert Frost. कविता रॉबर्ट फ्रॉस्ट द्वारा रचित है। अब हम अगला प्रश्न देखते हैं, here I stand for the. तो here I stand for the, यहाँ मैं किसके लिए है? तो उत्तर होगा हियर, यहाँ I stand for the poet. तो यहाँ यानी मैं कवि के लिए आया है। ट्री, क्रो, पोएट और स्नो, यह आपका विकल्प के रूप में यह प्रश्न पूछ सकता है। Here I stand for the poet, answer होगा पोएट। अब हम दूसरा इंपॉर्टेंट पैसेज देखते हैं। Some say the world will end in fire, some say in ice, from what I we Tasted of desire I hold with those who favour fire. यह बहुत ही इंपॉर्टेंट पैसेज है। तो आइए अब हम इस पैसेज के प्रश्नों को देखते हैं और उनके उत्तर को समझते हैं। पहला जो क्वेश्चन है, the poet considers desire as fire is true or false. इसका हिंदी है, कवि इच्छा को आग से तुलना करता है, यह सत्य है या असत्य? तो आपका जो उत्तर होगा वह होगा ट्रू। हाँ, आग से कवि जो है वह तुलना करता है। अगला प्रश्न है, what type of desire will cause the end of the earth. किस प्रकार की इच्छा पृथ्वी के समापन का कारण बनेगी, यानी पृथ्वी कैसे समाप्त होगी? Unlimited desire will cause the end of the earth. असीमित इच्छा पृथ्वी के समापन का कारण बनेगी। अब हम अगला प्रश्न देखते हैं, how many popular views does the poet present regarding the end of the world. कवि कितने प्रसिद्ध विचार संसार के समाप्त होने के विषय में व्यक्त करता है? तो इसका उत्तर होगा the poet present two popular views regarding the end of the world. कवि दो प्रसिद्ध विचार संसार के समाप्त होने के विषय में व्यक्त करता है। अब अगले यानी चौथे प्रश्न को हम देखते हैं। तो आपका चौथा प्रश्न है, what is the name of the poem. यह जो आपका कविता है, कविता का नाम क्या है? तो आंसर है fire and ice is the name of the poem. कविता का जो नाम है वह है आग और बर्फ। तो चार नंबर का आपका पैसेज आएगा और चार नंबर का कविता आएगा, तो दोनों आप तैयार कर लीजिए। चार ही लाइन एग्जाम में आएगा और चार लाइन आप कविता लिख दीजिएगा। अब हम सेंट्रल आइडिया देखते हैं। सेंट्रल आइडिया चार नंबर का आपका फिक्स है आएगा, तो हम इंपॉर्टेंट सेंट्रल आइडिया देखते हैं जो एग्जाम में ही आपका आएगा। इस तरह से प्रश्न पूछे जाएंगे, what is the central idea of the poem dust of snow. तो इसका आंसर होगा Robert Frost was a great American poet of nature. In this poem the poet has represented the blessing of nature through the example of a hemlock tree and a crow. The poet was in a bad mood. He considered that his day was ruined. But the crow shook the tree, the dust of snow fell on him, his mood changed, it signalled something good and joyful. The rest of the day was saved for him. He got busy with his work. यह बहुत ही महत्वपूर्ण सेंट्रल आइडिया है जो एग्जाम में प्रत्येक वर्ष पूछा जाता है, तो इस वर्ष भी यह आएगा। लेकिन कम से कम आप एग्जाम में दो सेंट्रल आइडिया तैयार करके रखिए जिससे आप एग्जाम में फंसे ना। तो हम अगला एक और सेंट्रल आइडिया देखते हैं।
What is the central idea of the poem The Trees? तो इसका सेंट्रल आइडिया है this is a poem about decorative plants. These grow in small pots and pans. They have taken the place of large forest trees which have been cut by the human being. This poem presents the picture of harm of nature by human being by their actions. The poem show the disappearance of trees. Nature is getting angry. Man's existence on this planet is in danger. तो यह class-10th का जो इंग्लिश है उसकी पूरी पोएट्री में क्या आपको पढ़ना है वही दिया गया है। आप पहला पैसेज चार नंबर का पढ़ेंगे, उसके बाद सेंट्रल आइडिया आपका चार नंबर का होगा और चार ही नंबर का आपका एक पोएम लिखने के लिए आएगा, यानी कुल बारह नंबर। तो इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियो आप सभी लोग इस चैनल पर पाते रहते हैं और जो बच्चे इस चैनल पर नए हो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे कि उनकी तैयारी अच्छे से हो सके। इस चैनल पर क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक के सभी विषयों को बहुत ही आसान तरीके से पढ़ाया जा रहा है। आप सभी विद्यार्थियों का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।